हेलो एवरीवन, मैं संग्राम पवार educan में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे हमारी सीरीज़ चल रही है India Year Book की और प्री पास आ गया है, to the point revision material, summary material जो है हम पब्लिश कर रहे हैं, निकाल रहे हैं अपने वीडियोस में। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देखिए और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कुछ ना कुछ इससे बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अभी तक के हमने जो है 2 लेक्चर डाल दिए हैं और अब उम्मीद है कि बिना किसी रुकावट के वीडियो कंटिन्यू आते रहेंगे। तो जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था पहले लेक्चर में कि हम हर चैप्टर से जो भी इम्पोर्टेंट कंटेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबको हम डिस्कस करते जाएंगे। तो उसी में जो है आज हम पहले तो हमने 2 लेक्चर में एक तो पहला जो चैप्टर था लैंड एंड पीपल के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद जो अभी हम चैप्टर डिस्कस किए लास्ट लेक्चर में वो polity के संबंधित था और आज फिर हम polity से रिलेटेड लेक्चर देखेंगे। कुछ पोर्शन जो आपने कॉन्स्टिट्यूशन लक्ष्मीकांत में पढ़ चुके हैं या कोई और बुक जो आप रेफ़र कर रहे होंगे तो वो वाले पोर्शन को हम उतना डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। बाकी जो नया पोर्शन है जो कि India Year Book में स्पेसिफिकली मेंशन है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज चालू करते हैं। तो कल तक हमने जहां देखा था डिपार्टमेंट्स के बारे में देख लिए थे, अलग अलग जो विभिन्न डिपार्टमेंट है अलग अलग मंत्रालयों के अंदर, तो उनके बारे में हमने देख लिया था। आज जो है हम लोग देख रहे हैं अगला टॉपिक जिसमें बात कर रहा है national authority of chemical weapon. तो national authority of chemical weapon, national authority of chemical weapon जो है ये कैसे अस्तित्व में आई, कैसे जो है ये भारत में जो है इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो उसके पहले हमने जानना जरूरी है कि CWC क्या है, ये CWC कैसे जो है अस्तित्व में आया। तो CWC क्या है तो पहले जान लेंगे। एक मल्टीलेटरल इंटरनेशनल ट्रिटी है, एक संधि है देशों के बीच में। कब हुआ ये? 1997 में हुआ। ये क्यों हुआ? तो कोई अगर केमिकल वेपन जो डेवलप किए जाते हैं किसी देश के द्वारा और उसका जो अगर इस्तेमाल किया जाता है तो उससे काफ़ी लार्ज स्केल में जो है मासेस को हानि पहुंच सकती है। तो उसके लिए एक कन्वेंशन बनाया गया, एक ट्रिटी की गई CWC 1997 में, जो कि किससे डील करती है? Production, stock piling and use of chemical weapons and their precursors. ठीक है। और मार्च 2022 तक का जो डेटा दिया है India Year Book में उसके अनुसार जो है अराउंड 193 देशों ने जो है इसे रेटिफाई कर दिया है। इंक दूसरी यूज़ करके देखें।
तो 193 देशों ने जो है इसे रेटिफाई कर दिया है। तो अब जो ये संधि बनी है, ट्रीटी बनी, इसी का पालन करने के लिए OPCW का गठन किया गया, organisation for the prohibition of chemical weapon. ठीक, इस संधि को ही जो है मूर्त रूप में लाने के लिए जो है ये किया गया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है ध्यान रखेंगे तो हेग नीदरलैंड्स में है, और इसे 2013 का नोबेल पीस प्राइज भी मिल चुका है। ठीक, और CWC में जिस तरह की बात की गई थी तो एक नेशनल अथॉरिटी भी बननी चाहिए किसके लिए, क्लाइमेट चेंज के लिए, ऐसा इसमें बात किया गया था। तो उसी आधार पर जो है national authority for chemical weapons जो है भारत में भी गठित की गई। ठीक, और ये जो है पूरी तरह से कैबिनेट सेक्रेटरिएट के ऑफिस के अंतर्गत आती है। ठीक, और ये जो ऑब्लिगेशन थे CWC के, उसी को फुलफिल करने के लिए जो है इसे एक नेशनल फोकल पॉइंट के तौर पर जो है बनाया गया है OPCW, और साथ में अलग जो अदर पार्टीज़ हैं, दूसरे देश हैं, उन सबके साथ सामंजस्य बिठाने के लिए। ठीक, आगे देखते हैं तो ध्यान रखेंगे CWC, OPCW और साथ में NACWC। इसी के अलावा CWC act जो है इसके लिए पारित किया गया गवर्नमेंट के द्वारा 2000 में, और ये कब आया फोर्स में, तो जुलाई 2005 में जो है फोर्स में आया है। और इंडिया जो है CWC का मेंबर है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, सॉरी OPCW में जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मेंबर है। ध्यान रखेंगे इसमें कुल 41 मेंबर्स ही हैं एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, टोटल मेंबरशिप में नहीं। एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो है कार्यकारी परिषद जो होगा उसमें जो है भारत भी उसका सदस्य है और 41 मेंबर है। इसमें और चीज़ें मिलती हैं कि India also has representation on the advisory body, जिसको बोला जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंस ABAF। तो advisory body on administration and finance में जो है उसका भी मेंबर है। तो ध्यान रखेंगे एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भी है और रिप्रेजेंट करता है किसमें, ABAF में। इसके अलावा इंडिया ने जो अभी तक के कुछ 20,000 यूरो एक स्पेशल ट्रस्ट फंड बनाया गया था किसमें, OPCW में, किसे सपोर्ट करने के लिए, तो एक कैमटेक सेंटर करके वो गठित कर रहे थे स्पेशली किसके लिए, तो कोविड-19 को काउंटर करने के लिए एक कैमटेक सेंटर बनाया जा रहा था। तो इस इंडिया ने OPCW के अंतर्गत, तो इंडिया ने उसमें कितना, तो 20,000 यूरो का फंडिंग भी किया है। ठीक, आगे आते हैं, अगला टॉपिक देखते हैं, NDMA, national disaster management authority. जान रहे हैं आप सबको इसके बारे में, और एनवायरनमेंट वाले पोर्शन में आपने ये वाला टॉपिक कवर भी किया होगा, ठीक। तो NDMA क्या, इसका इवोल्यूशन या उत्पत्ति कैसी हुई? तो 1999 में जब गुजरात में अर्थक्वेक आया था तब एक हाई पावर कमेटी बनाई गई थी जिसकी रिकमेंडेशन के आधार पर प्रिपेयर्डनेस और मिटिगेशन की बात करी गई कि मतलब कैसे अगर भविष्य में कुछ चीज़ होता है तो उसे हम कैसे मिटिगेट कर सकते हैं, या हम अगर हो भी जाता है तो उसके लिए हम क्या तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए एक हाई पावर कमेटी बनाई गई थी। इसके बाद मतलब इसका ग्रेजुअली इवोल्यूशन हुआ और NDMA का गठन हुआ। तो पहले ये विचार आया कि डिज़ास्टर को मैनेज करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ होनी चाहिए, तो ये आप आपके मेंस के लिए भी आप कहीं कोट कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। तो 10th 5 year plan में जो है पहली बार एक सेपरेट चैप्टर था जो कि डील कर रहा था डिज़ास्टर मैनेजमेंट से। 12th finance commission ने भी जो है अपने जो रिपोर्ट में बोला कि फाइनेंशियल अरेंजमेंट होनी चाहिए किसके लिए, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए। तो इस तरीके से लगभग जो है भूमिका तैयार हो गई थी, एक बैकग्राउंड बन गया था किसके इवॉल्व होने के लिए, NDMA के लिए। और फाइनली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है 2005 में डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट को जो है एनेक्ट किया और इसके अंतर्गत जो है इस्टेब्लिशमेंट हुआ दो तीन चीज़ों का। तो ध्यान रखेंगे NDMA और SDMAs, है ना, NDMAs और SDMAs। NDMA का हेड कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर होगा। SDMAs का हेड कौन होगा? तो रिस्पेक्टिव स्टेट के CMs होंगे, चीफ मिनिस्टर्स होंगे, ठीक है। और it was done to spearhead and implement a holistic and integrated approach country wide. तो अगर NDMA एक नेशनल लेवल पर है और स्टेट्स में भी अगर SDMAs कुछ इस्टेब्लिश हो जाते हैं तो इससे एक पूरा होलिस्टिक और इंटीग्रेटेड सिस्टम बन जाएगा डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए। तो यही चीज़ हुई। तो NDMA क्या है? तो एक होलिस्टिक बॉडी है which is mandated to lay down the policies. Keywords ध्यान रखेंगे, ये सारे कीवर्ड्स के तहत भी जो है कई सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो पॉलिसीज़ बनाएंगे ये कि किस तरह से जो है पॉलिसी रहेगी, क्या क्या चीज़ें करना है, प्लान्स रहेंगे और गाइडलाइंस रहेंगी किसके लिए, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए। और ख़ास तौर पर अब अगर जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस में आपको ध्यान देना होगा कीवर्ड्स क्या क्या है। तो यहाँ पे बात क्या करेगा कीवर्ड्स में, preparedness, mitigation, capacity building and dealing with the threats of disasters. तो इस तरीके के कीवर्ड्स अगर ध्यान रखेंगे तो आप अपने मेंस में भी इस तरीके से अच्छा आंसर लिख सकते हैं। और आप जब स्टेटमेंट्स वाले कूट वाले क्वेश्चंस अगर देख रहे हैं तो उसमें भी इसे ध्यान दीजिएगा। Also lays down the policies and guidelines for the functioning of National Institute for Disaster Management and State Authority. तो कई सारी जो है आपकी नेशनल लेवल इंस्टीट्यूट जो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए बनेगी उसके लिए भी जो है आधार रखा गया इसके तहत। ठीक है, अब आ जाते हैं हम पब्लिक ग्रीवेंसेस वाले में। तो आप जब देखेंगे लास्ट लेक्चर में जहां हमने मंत्रालयों के बारे में पढ़े थे, तो यहाँ पे हमने देखा था Ministry of Personnel and Public Grievances. तो उसके अंतर्गत तीन डिपार्टमेंट आते हैं। एक है department of administrative reforms and public grievances, DARPG, है ना, department of personnel pension and pensioners welfare और department of personnel and training. तो ये सारे डिपार्टमेंट आते हैं। अभी हम मैक्सिमम पोर्शन जो ग्रीवेंस वाला जो इंडिया ईयर बुक में दिया है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और उसमें DARPG जो डिपार्टमेंट है उसी से संबंधित क्या क्या प्रोग्राम्स, क्या क्या स्कीम्स हैं उनके बारे में जो इंडिया ईयर बुक में दिया गया है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो department of administrative reforms and public grievances, ठीक है, ये चीज़ है। तो क्या क्या है इसमें, तो ये किसके अंतर्गत आता है, तो ministry of personnel public grievance and pension. ध्यान रखेंगे किस डिपार्टमेंट में आता है, कौन से कौन से विभाग हैं, उस दिन देख चुके हैं हम। ये नोडल एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, किस चीज़ के लिए, तो administrative reforms as well as redressal of public grievances. अगर कोई पब्लिक ग्रीवेंसेस हैं तो उसको रिड्रेस करना है, कैसे उसे सॉल्व करना है उसके बारे में in general and centre in particular. मतलब स्टेट का अगर कोई मुद्दा है ऐसा तो उसमें भी ये इनपुट देते हैं, और साथ में सेंटर का है तो उसमें डेफिनेटली जो है नोडल एजेंसी के तौर पर काम करता है। उसके बाद ये क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पॉलिसी कोऑर्डिनेशन। फिर कीवर्ड्स ध्यान रखेंगे, तो responsibility of policy coordination and monitoring the issue relating to the above. मतलब पब्लिक ग्रीवेंस या एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म से रिलेटेड कुछ चीज़ का मुद्दा है तो उसकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पॉलिसी मेकिंग की, कोऑर्डिनेशन की और मॉनिटरिंग की। इसी में आगे आते हैं तो NCGG, national centre for good governance. अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स ला रहे हैं, पब्लिक ग्रीवेंसेस को एड्रेस कर रहे हैं, तो इससे आप क्या कर रहे हैं, आप गुड गवर्नेंस को प्रमोट कर रहे हैं। तो उसी के लिए क्या बना, एक सेंटर बनाया गया, is an autonomous organisation with this department, है ना। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में, और वहीं उसका ब्रांच ऑफिस कहाँ है, तो मसूरी में है। ये चीज़ ध्यान रखेंगे आप कोई। चलिए आगे देखते हैं, तो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक ग्रीवेंस। अब वापस उस डिपार्टमेंट के बारे में और कुछ देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। DPG, ठीक, तो DARPG और DPG, तो दूसरा जो डिपार्टमेंट है ये कब सेट हुआ, तो 1988 में अंडर the cabinet secretariat. ठीक, ये डिपार्टमेंट कैबिनेट सेक्रेटरिएट के अंतर्गत आता है और इसका कार्य क्या है, तो पब्लिक ग्रीवेंस और to entertain grievances from public after they fail to get satisfactory redress from the ministry department concerned with the within a reasonable time. तो इनके पास ये कब मुद्दे पहुंच रहे हैं, जब जो भी रिस्पेक्टिव मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट है वहाँ से उनको अगर सेटिस्फैक्ट्री जो है सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो ये लास्ट ऑफिस ऑफ रिजॉर्ट है ना, ऑफिस ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है। इसके अलावा grievances can be lodged with DPG through post, ये याद रखेंगे वाली line, through email, by lodging complaints and through portal. तो जो इनका डायरेक्ट पोर्टल है डीपीजी का, उसमें भी जाके किया जा सकता है, ईमेल के थ्रू या पोस्ट के थ्रू, या फिर कोई कंप्लेन डायरेक्ट पोर्टल में जाकर। तो कंप्लेंट को पहले जो स्क्रूटनाइज की जाती है कि ये उस लायक है कि नहीं, है ना, और उसके बाद अगर लग रहा है तो इसे रिस्पेक्टिव जगह में भेज दिया जाता है। अब इसी में हम देखते हैं आगे एक और चीज़ लिखी हुई है जो कि दिख रहा है क्या, PG RAMS, तो public grievance redress and monitoring system. तो ये क्या है, तो ये एक सिस्टम है जिसमें सारी जो ग्रीवेंसेस हैं, जो भी आपको कंप्लेंट्स हैं, वो सब इसमें सिस्टम में भेजी जाती हैं। इसमें एक क्या बोलना चाहिए, सारी डिटेल्स आकर जमा होती हैं। और ये कब इस्टेब्लिश हुआ है, तो 1999 में। तो एक ऑटोमेटेड सिस्टम है, किसके अंतर्गत आता है, डीपीजी के अंतर्गत आता है। और कब से अस्तित्व में है, तो 1999 से जो है ये अस्तित्व में है। ये चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये डीपीजी के अंतर्गत ही है, ठीक, PGRAMS। आगे इसमें एक और पढ़ेंगे तो CPG RAMS ऐसा रहेगा, ठीक है। अब इसी में आते हैं गवर्नेंस के बारे में ही हम देख रहे हैं, तो गवर्नेंस के अंतर्गत ही क्या क्या टॉपिक हैं देख लेते हैं। तो PM award for excellence in public administration, तो प्रधानमंत्री या प्राइम मिनिस्टर की तरफ से जो है सम्मानित किया जाता है, किस लिए, एक्सीलेंस इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। तो ये क्यों है, तो वही आप तो समझ में आएगा, to given to acknowledge, recognise and reward exemplary work done by the civil servant across the country. कब से हो रहा है, सिंस 2006। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। फिर से कीवर्ड ध्यान रखेंगे, एक्नॉलेज करना, रिकॉग्नाइज करना और रिवॉर्ड देना है किसे, तो सिविल सर्वेंट्स को कंट्री वाइड जो भी है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं उनको, ठीक। और 2006 से दिया जा रहा है। तो इनिशियली जो है ये दिया जाता था इंडिविजुअल लेवल पर, टीम लेवल पर और ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर, तीन लेवल पर दिया जाता था। लेकिन 2016 से इसमें कुछ बदलाव किया गया, इसका फॉर्मेट बदला किया गया है और it was made to include implementation of identified flagship programme of government of India. तो कोई एक पर्टिकुलर फ्लैगशिप प्रोग्राम के लिए जो है क्या कार्य किया जा रहा है उससे रिलेट कर दिया गया अब इसको। और इसमें जो है हर जिले को, हर डिस्ट्रिक्ट को एनकरेज किया जाता है टू पार्टिसिपेट इन this, ठीक।
अवार्ड कैरीज तीन चीज़, एक तो मेडल, दूसरा एक स्क्रॉल या सर्टिफिकेट, और तीसरा जो है incentive of ₹20 lakh to the awarded district या ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाता है। तो ध्यान रखेंगे कि अवार्ड जो है क्या क्या चीज़ कैरी करता है। ये क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए तो आपको सारी चीज़ यहाँ मिल जाएंगी। फिर applications for participation are received from the online portal, 2022 से जो है पोर्टल ऑनलाइन कर दिया गया है, और जो भी डिस्ट्रिक्ट या पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को लगता है तो वो इससे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, आगे आते हैं और क्या है, तो सिविल सर्विस डे। तो ये सारा चीज़ अभी गवर्नेंस से रिलेटेड चल रहा है, गुड गवर्नेंस से रिलेटेड। तो सिविल सर्विस डे के बारे में हम देखते हैं क्या क्या चीज़ मेंशन है। तो PM award for excellence जो है वो 21 अप्रैल को दिया जाता है हर साल। ठीक, अब ये 21 अप्रैल को ही क्यों दिया जाता है? क्योंकि इस साल इस दिन मनाया जाता है सिविल सर्विस डे, और ये कब से मनाया जा रहा है? तो ये भी 2006 से मनाया जा रहा है। ठीक, और इस दिन क्या हुआ था, तो फर्स्ट हमारे जो होम मिनिस्टर थे श्री वल्लभ भाई पटेल जी, उनने जो है first batch of IAS officers को क्या किया था, मेटकाफ हाउस दिल्ली में एड्रेस किया था। तो ध्यान रखेंगे इसी के उपलक्ष्य में हर साल मनाया जाता है आपका civil service day, Metcalfe House New Delhi में, ध्यान रखेंगे। 15th CSD कब सेलिब्रेट किया गया था? अप्रैल 2022 में, और 2021 में 16 लोगों को अवार्ड्स दिया गया था। तो ऐसा मेंशन है कि इसमें इंडिया ईयर बुक में, तो ध्यान रखेंगे। और ये ऊपर के जो फैक्ट हैं ये ज़रूर ध्यान रखेंगे सिविल सर्विस डे से रिलेटेड जो है। ठीक, आगे आते हैं हम, और क्या चीज़ मेंशन है, national award for e governance, ये भी चीज़ दिखती है हमें इंडिया ईयर बुक में। तो DARPG जो है national award for e governance देती है हर साल। ई गवर्नेंस इलेक्ट्रॉनिकली जो है गवर्नेंस को कैसे सुधारा जा सकता है उससे रिलेटेड है। ठीक, तो it is an initiative to recognise, फिर से ध्यान रखेंगे वर्ड्स रिकॉग्नाइज है ना, promote excellence in implementation of e governance. तो रिकॉग्नाइज करना है, उससे क्या होगा, प्रमोशन भी होगा। इसमें क्या क्या चीज़ें दी जाती हैं, तो इसमें सर्टिफिकेट दिया जाता है, ट्रॉफी दी जाती है, ठीक, ट्रॉफी दी जाती है, और कैश अवार्ड 5 लाख का अगर कोई गोल्ड अवार्ड विनर है तो, और 3 लाख अगर कोई सिल्वर अवार्ड विनर है तो, और ये अलग अलग डिपार्टमेंट को दिया जाता है। तो ध्यान रखेंगे national award for e governance के बारे में। आगे आते हैं किस किस फील्ड में दिया जाता है, तो याद रखेंगे excellence in government process re engineering for digital transformation. Digital transformation के लिए अगर कुछ री इंजीनियरिंग हो रही है तो उसके लिए दिया जाता है। दूसरा पॉइंट देखेंगे excellence in providing citizen centric delivery, नागरिकों को मुख्य सेंटर में रखकर कोई अगर डिलीवरी दी जाती है सर्विस की तो उसके लिए मिल सकता है। Excellence in district level initiative in e governance, जिले स्तर पर अगर कोई इनिशिएटिव लिया जाता है उसके लिए ई गवर्नेंस के क्षेत्र में। Outstanding research on citizen centric services by academic research institutions, कोई एकेडमिक रिसर्च इंस्टीट्यूशन अगर कुछ रिसर्च करती है रिलेटेड टू सिटीजन्स तब दिया जाता है, ठीक। और इसके अलावा देखेंगे तो excellence in adopting emerging technologies, नई टेक्नोलॉजीज जो आ रही उसको एडॉप्ट करते हुए किस तरीके से आप कार्य करते हैं तब भी मिलेगा। और 2021 में एक और जोड़ा गया था, कोविड मैनेजमेंट कोई अगर अच्छी तरीके से कर रहा है तो उसके लिए भी मिल सकता है, अगर आईसीटी के थ्रू जो है मैनेजमेंट किया जा रहा था तो ये 2021 में भी दिया गया था इस क्षेत्र में। आगे आते हैं national conference on e governance, ठीक। अभी देख लिए नेशनल अवार्ड, अब नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो ये भी DARPG जो आपका डिपार्टमेंट है वो in association with Ministry of Electronics and IT and host states, जो भी होस्ट स्टेट्स होंगे, ऑर्गेनाइजेस the conference, हर साल ईयरली जो है कॉन्फ्रेंस कराती है, किस लिए? तो ई गवर्नेंस के लिए। 1997 से जो है हर साल ईयरली होती है और during the conference selected project on e governance also presented. वहाँ पर कॉन्फ्रेंस में जो भी जिनने स्पेशली जिनने अवार्ड जीता है उनको वहाँ पर प्रेजेंट किया जाता है पब्लिक के सामने। अभी तक के जो है 25 कॉन्फ्रेंस हो चुकी है और 25th कहाँ हुई थी? तो कटरा जम्मू में हुई थी, ये भी ध्यान रखेंगे। आगे और क्या चीज़ मिलती है इंडिया ईयरबुक में, तो उसी में हम देखते हैं कॉन्फ्रेंस के साथ साथ जो है वेबिनार भी, गुड गवर्नेंस के ऊपर वेबिनार सीरीज चलती है गवर्नमेंट की। 2022-23 में जो है DARPG ने 13 कुल वेबिनार करे थे डिफरेंट थीम के under the good governance initiative which are felicitated by PM excellence award. तो ध्यान रखेंगे जो मैंने शुरू में PM excellence award e governance good governance के लिए जो मिल रहे थे, वैसे प्रोजेक्ट को जो है ये प्रेजेंट करते हैं कहाँ पे, वेबिनार में, जिनकी अलग अलग थीम होगी। तो अभी 2022-23 में 13 ऐसे वेबिनार प्रेजेंट किए गए हैं, ठीक। और स्टेट कोलैबोरेशन इनिशिएटिव, कुछ स्टेट्स के साथ कोलैबोरेट करता है DARPG, कुछ फंड्स देता है स्टेट गवर्नमेंट को, किस लिए? तो कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, improvement for public delivery etcetera. तो ये जनरल चीज़ें हैं, ध्यान रखेंगे क्या क्या DARPG करता है उसके बारे में है। तो गुड गवर्नेंस के लिए वेबिनार भी कराता है, ठीक है। चलिए बेंच मार्किंग गवर्नेंस दिया था उसमें एक टॉपिक, और उसी से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं देखते हैं, है ना। क्या बोल रहा है इसमें, नेशनल ई गवर्नेंस, ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट, मतलब ये टॉपिक थोड़ा सा इम्पोर्टेंट लग रहा है मुझे, है ना। NESDA, national e governance service delivery assessment, है ना। तो 2019 से ऐसा असेसमेंट एक तरह का स्टडी है जो 2019 से की जा रही है to boost e governance and governance endeavours and drive digital government excellence. तो एक तरीके की स्टडी है। क्या स्टडी है ये? तो it assesses the effectiveness of e governance application in states, UTs and central ministries. तो ये जो है क्या क्या इम्पोर्टेंस रहे, क्या क्या जो इफेक्टिवनेस आई किसके बाद, ई गवर्नेंस के इम्प्लीमेंटेशन के बाद अलग अलग लेवल पर वो चीज़ को देखती है। इसके अलावा तो नेस्डा क्या है, असेसमेंट है, स्टडी है, ध्यान रखेंगे। और इससे क्या हो रहा है, ई गवर्नेंस बूस्ट हो रहा है और डिजिटल गवर्नमेंट एक्सीलेंस की तरफ जा रहा है। नेस्डा इसके अलावा helps the government to improve its delivery of services to citizen, ठीक है। तो जो भी गवर्नमेंट सर्विसेज देती है सिटीजन्स को वो भी डेवलप होगी इससे। नेस्डा फ्रेमवर्क कवर्स, याद रखेंगे, G2C और G2B services across 7 sector में, ध्यान रखना ये। तो गवर्नमेंट टू कस्टमर और गवर्नमेंट टू बिजनेसेस सर्विसेज जो है 7 सेक्टर में ये प्रोवाइड करता है नेस्डा, ठीक, याद रखेंगे। आगे आते हैं गुड गवर्नेंस इंडेक्स क्या है भाई, ये गुड गवर्नेंस इंडेक्स के बारे में जानते हैं। तो गुड गवर्नेंस इंडेक्स एक तरीके का इंडेक्स है, है ना। It is a comprehensive implementable framework to assess governance across the states and UTs, ठीक। Its objective is to uniformly assess the impact of various interventions made by central and state government for governance betterment including UTs. तो जो भी interventions जो है state या government के द्वारा किए जा रहे हैं उससे किस तरीके का आउटपुट मिल रहा है वो चीज़ किससे हमें पता लगती है, गुड गवर्नेंस इंडेक्स से पता लगती है। इससे एक पैरामीटर है जो कि हमें जानकारी देता है कि किस तरीके का चीज़ें जो हैं अलग अलग फील्ड में अलग अलग सेक्टर में परफॉर्म हो रही हैं। तो DARPG जो है in partnership with Centre for Good Governance Hyderabad, याद रखेंगे हैदराबाद में जो सेंटर फॉर गुड गवर्नेंस है, brought the first GGI good governance index कब से, तो 2019 से 58 इंडिकेटर्स हैं, पैरामीटर्स हैं और 10 सेक्टर्स हैं। इन सब को मिलाकर जो है पेश किया जाता है गुड गवर्नेंस इंडेक्स। इससे पता लगता है कि जो भी इंटरवेंशंस हो रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा वो कितने प्रभावशाली हैं। ठीक, जम्मू एंड कश्मीर में 2022 में एक रिलीज़ किया गया था ऐसे जम्मू एंड कश्मीर के लिए, ध्यान रखेंगे। ठीक, आगे आते हैं पब्लिक गवर्नेंस ग्रीवेंसेस CPG RAMs, वहाँ जो पढ़े थे वही उसी के बारे में बोल रहा है। तो क्या है ये पहले तो देख लेते हैं कि ये जो हमारा DPRG है इसको ये कार्य करने की शक्ति कहाँ से मिलती है। Allocation of business rules 1961 allocates DARPG to have the responsibility for policy coordination and monitoring of issues relating to, किस चीज़ के लिए, तो redress of public grievance in general. जो भी पब्लिक ग्रीवेंस हो रहे हैं उसके इश्यूज को अगर एड्रेस करना है तो उसके लिए कौन है, DARPG। इसके अलावा जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की भी जो भी एजेंसीज हैं उनके रिलेटेड जो भी ग्रीवेंसेस होंगे खास तौर पर उसके लिए पर्टिकुलरली, तो DARPG को कहाँ से, तो एलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स 1961 से जो है ये चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी है for policy coordination and monitoring of the issues relating to both of these point. तो ध्यान रखेंगे इसको। ठीक, आगे आते हैं तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक centralised public grievance redress monitoring system बना दिया। एक सेंट्रलाइज्ड सिस्टम, जहां हम PGRAMs पढ़ रहे थे वैसे उसी में हम देखते हैं एक सिस्टम बना दिया गया जिसे क्या बोल रहा है, CPG RAMs, है ना। It will provide, ये कीवर्ड्स फिर ध्यान रखेंगे। तो CPG RAMs क्या करेगा, यूनिवर्सल ऑनलाइन स्पीडी डिजिटाइज और अप्रोच फॉर सिटीज़न। अगर सिटीज़न को कोई भी ग्रीवेंस के बारे में अगर कंप्लेन करना है या कोई भी चीज़ पहुंचाना है कहाँ तक, DARPG तक के, तो एक सिस्टम है जो कि यूनिवर्सल है, कहीं से भी 24/7 जो है सिटीज़न उसको उस तक पहुंच सकता है और ऑनलाइन है। इसके अलावा फास्ट है, स्पीडी है और पूरी तरह से डिजिटाइज्ड है। तो यही है आपका क्या, CPG RAMs, ध्यान रखेंगे। इसके तहत क्या, और DARPG जो डिपार्टमेंट हम देख रहे हैं जिसके बारे में, तो ये क्या करता है, इसके अलावा ई ऑफिस के लिए कार्य कर रहा है। फिर यूनिवर्सल ट्रांसपेरेंट ट्रैकिंग सिस्टम भी बन जाएगा इससे, इसके लिए भी है। फिर कोविड के समय एक डैशबोर्ड भी बना था कोविड-19 ग्रीवेंसेस के लिए। सिटीज़न चार्टर के लिए भी कार्य कर रहा है, है ना, कि सिटीज़न के पास क्या क्या उनके अधिकार हैं। इसके अलावा इंटीग्रेशन ऑफ आवाज़ ए आवाम, यहाँ पर डैश होगा, आवाज़ ए आवाम विथ CPG RAMs. तो ये ऐसा ही सिस्टम जो है कश्मीर में किसके लिए था, वहाँ की जनता के लिए, और उसे क्या बोला गया था, आवाज़ ए आवाम। तो इसे भी जो है CPG RAMs के साथ क्या कर दिया गया, इंटीग्रेट कर दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन और डिसेमिनेशन, जो भी चीज़ें हो रही हैं उसका डॉक्यूमेंटेशन भी करना है। तो ये सारे रोल्स किसके हैं आपके, DARPG के हैं, ठीक। आगे आते हैं और तो इंटरनेशनल एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन, तो आपका जो ये अभी हम वही डिपार्टमेंट में ही चल रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल पेंशन और पब्लिक ग्रीवेंस वाला जो था उसमें, तो उसमें एक डिपार्टमेंट है DARPG। तो ये जो है इनका एक डिवीज़न है international exchange and cooperation division. ये जो है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ क्या करता है, कोऑपरेशन करता है। अब इस कोऑपरेशन में ही हम देखते हैं एक कोऑपरेशन जो हमको दिखता है IIAS Brussels Belgium के साथ किया गया 1998 से, international institute of administrative sciences के साथ। और इसके कारण क्या हुआ है, इसके कारण इंडिया को जो भी लेटेस्ट स्टडी हो रही है, लेटेस्ट डेवलपमेंट हो रहे हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन या एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म से रिलेटेड या ग्रीवेंसेस से रिड्रेस करने से रिलेटेड, तो इस सब के डेवलपमेंट्स से जो है इंडिया लेटेस्ट चीज़ों से जो है अवेयर रहता है, ठीक। इनफैक्ट DARPG के जो सेक्रेटरी हैं वो करेंटली क्या है, जो काउंसिल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है and also vice president of finance committee of IIAS हैं। तो ये दोनों चीज़ को ध्यान रखेंगे। क्या है, एक तो इनका जो काउंसिल फॉर एडमिनिस्ट्रेशन है, किसका, IIAS का जो काउंसिल फॉर एडमिनिस्ट्रेशन है, और साथ में उनका जो एक फाइनेंस कमेटी है इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं। तो ये दोनों चीज़ ध्यान रखेंगे। इसके अलावा DARPG ने और क्या क्या कुछ चीज़ें की हैं, तो सेक्रेटरिएट रिफॉर्म की बात हो रही है, ठीक। Secretariat reforms, good governance week मनाया गया है ना, आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य पर, है ना, कब, तो दिसंबर 2021 में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो DRPG के बारे में और दी हुई थी India Year Book में, ठीक है। आगे आते हैं national centre for good governance NCGG, पीछे पढ़े थे इसके बारे में। तो डिपार्टमेंट ने जो है एक सेंटर भी बनाया है, और ये सेंटर क्या एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है under the aegis of department of personnel and training के अंतर्गत जो है ये इस्टेब्लिश किया गया है। बाय अपग्रेडिंग the erstwhile, पहले में जो national institute for administrative research था ये कहाँ पर था, तो लाल बहादुर शास्त्री नेशनल एकेडमी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में था मसूरी में, तो वहाँ पर जो पहले सेंटर था काहे के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की रिसर्च के लिए, उसके जगह पर जो है national centre for good governance establish किया है लबासना में। आप लोग जाएंगे तो ज़रूर देखेंगे इसे। ठीक, आगे देखते हैं, DARPG is the administrative authority for NCGG, ध्यान रखेंगे। अब क्या है NCGG के बारे में और कुछ पॉइंट दिए हुए हैं इसमें। तो ये क्या भाई, एक थिंक टैंक के तौर पर कार्य करेगा, जो भी गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स करने हैं उसके लिए एक थिंक टैंक के तौर पर कार्य करेगा। ठीक, इसके अलावा to function as the national repository on information on best practices, तो जो भी नेशनल एक रिपोजिटरी, जो भी जहाँ भी बेस्ट प्रैक्टिसेस हो रही हैं उसका सारा कलेक्शन जो है हमको यहाँ मिलेगा, एक रिपोजिटरी के तौर पर भी जो है कार्य करता है। सी क्या बोल रहा है, रिसर्च एंड कैपेसिटी बिल्डिंग, तो वो भी कार्य करेगा। अगर इससे क्वेश्चन आते हैं तो आप जो है बेसिक क्या कार्य हो रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स और रिड्रेस ऑफ ग्रीवेंसेस, और अगर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ जाते हैं तो आप अपना लॉजिक लगाकर भी इन्हें सही बना सकते हैं। ठीक है, चलिए, क्योंकि टर्मिनोलॉजी कीवर्ड सब में वैसी दिखते जाएगी। इसी में दिया है DOPT के बारे में भी दिया था इंडिया ईयर बुक में। DOPT का मेन कार्य क्या है आप सबको पता है, है ना। DOPT हमारी एग्जाम्स भी सब इसी के अंतर्गत होती हैं। तो DOPT recruitment का कार्य करता है। इसके अलावा क्या कर रहा है, regulation of services, condition, posting, transfer, deputation of personnel. इसके अलावा और कुछ कुछ चीज़ें दी हुई थी जो मुझे लगा कि उतनी ज़रूरी नहीं है, इसलिए मैंने उसे मेंशन नहीं किया इसके बारे में। तो रोल ऑफ DOPT ध्यान रखेंगे। आगे आ जाते हैं NRA, national recruitment agency. ठीक, ये वाला पोर्शन भी इम्पोर्टेंट है। तो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी क्या है, तो ये क्या हो रही है, सेंट्रल रिक्रूटमेंट एजेंसी है, established by the government of India that will conduct common eligibility test CET, ध्यान रखेंगे। NRA एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी हो जाएगी। यह क्या करेगी, it will provide test platform to all candidates in rural areas and aspirational districts. तो जो रूरल एरिया में भी लोग हैं वहाँ तक भी जो है अपनी रीच बढ़ाएगी, और इसका मोटिव ही वही रहेगा, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराना और दूसरा जो है दूर या फिर दूरस्थ स्थानों में भी जो है अपनी रीच पहुंचाना। ये कब सेटअप की गई थी, अगस्त 2020 में। ठीक, it view to setting up a new standard of equity, equality And inclusiveness in recruitment. तो अब जो रूरल एरिया में जो है उनको बहुत दूर तक के आना पड़ता है, ट्रेवल करके आना पड़ता है, कई सारी चीज़ों का दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो एक इंक्लूसिवनेस होगा रिक्रूटमेंट की प्रोसेस में और दूसरा इक्वलिटी भी रहेगी। तो इस तरीके से एनआरए जो है कार्य करेगी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं हम और क्या चीज़ें मेंशन है इसमें। ठीक, तो और इसमें दिखता है हमें क्या एनआरए के बारे में। तो ये क्या है, एक autonomous and self reliant body है to conduct CET to select the candidates for vacancies of group B non gazetted. याद रखेंगे group B non gazetted post और group B gazetted posts which are exempted from UPSC and group C post, जो कि इन सब से क्या हो गई है, एग्जेम्प्ट कर दी गई है ये सारी पोस्ट UPSC से। इनकी तैयार एग्ज़ाम कंडक्ट कौन कराएगा, तो एनआरए कराएगा। तो ये ध्यान रखेंगे, कौन सी बोला मैंने, ग्रुप बी नॉन गेजेटेड और ग्रुप बी गेजेटेड पोस्ट, और इसके अलावा सारी ग्रुप सी की पोस्ट की एग्ज़ाम्स। ठीक, तो इनके ऑब्जेक्टिव क्या क्या हैं, बात की, टू मिटिगेट the hardship, अब भी बात की मैंने, faced by candidates to appear into multiple exam conducted by multiple agencies. अलग अलग जगह पे अलग अलग एग्जाम कंडक्ट हो रही है, अलग अलग एजेंसी के द्वारा कंडक्ट की जा रही है, तो उस सब के लिए जो है एक सॉल्यूशन निकालेगी। ठीक, to improve the access of rural candidates specially, कितना बोल रहा है, 117 जो एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ के कैंडिडेट्स के लिए। ठीक, option to choose centre and schedule their test of their own choice, तो अपनी चॉइस से जो है सेंटर का चुनाव और साथ में जो टेस्ट है वो भी शेड्यूल किया जा सकेगा। फिर बोल रहे हैं to facilitate the employment generation in long term, तो लॉन्ग रन में तो वही है कि जो भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा उसे फैसिलिटेट करना। तो ये ध्यान रखना ये ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं उनके, मोटा मोटी आप देखोगे कीवर्ड समझ में आ जाएंगे तो ध्यान रह जाएंगे। तो जो भी है मैं telegram में शेयर कर दूंगा पीपीटीज, आप गो थ्रू हो जाइए, एकदम रट्टे लगाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा दिमाग को शांत रख के अगर उसको सारी चीज़ को आप कंसोलिडेट करके इम्बाइब करेंगे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या, रोजगार मेला। ठीक, तो डीओपीटी के बारे में पढ़ रहे हैं हम, तो डीओपीटी के अंतर्गत एनआरए की बात की गई। अब डीओपीटी के अंतर्गत रोजगार मेले का, तो जैसे इंडिया ईयर बुक में फैक्ट दिया हुआ है तो ध्यान रख लेंगे, अक्टूबर 2022 में एक मेला लगा 50 लोकेशन में, जहां पर कितने अपॉइंटमेंट लेटर बांटे गए तो 75,000 अपॉइंटमेंट लेटर बांटे गए। नवंबर में फिर से हुआ तो 71,000 अपॉइंटमेंट लेटर बांटे गए, 45 लोकेशन में कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, फिर आते हैं इंडिया ईयर बुक में हमको जानकारी एक टॉपिक मिलता है राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के बारे में, तो आप सब पढ़ चुके हैं CIC वाला टॉपिक जो है लक्ष्मीकांत में, तो उससे ज़रूर गो थ्रू हो जाएंगे डिटेल में, तो वही सारी चीज़ें इसमें दी हुई है राइट टू इंफॉर्मेशन वाले में। फिर ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में दिया गया है, तो ये भी आप पढ़ चुके हैं इंडिया ईयर बुक में, आर्टिकल 343(1) में दिया है, और इंडिया ईयर बुक बोला मैंने, लक्ष्मीकांत में सबने पढ़ लिया है। और आर्टिकल 343(1) में जो है बात की गई ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में, तो आपको पता है इंग्लिश और हिंदी दोनों को दर्जा है। फिर इसमें और जो मेंशन किया गया है इंडिया ईयर बुक में कि ऑफिशियल लैंग्वेज की पॉलिसी क्या होगी, तो वो भी पता है आपको। एनुअल प्रोग्राम होता है किसके लिए, ऑफिशियल लैंग्वेज के प्रमोशन के लिए। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे दिखी वो है यहाँ पर कमेटी या समिति की बात की गई है। तो केंद्रीय हिंदी समिति वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड कब, 1967 में, chaired by PM। It is the apex body constituted for the propagation and progressive use of Hindi as official language of the union। तो ये ध्यान रखेंगे, क्या बात कर रहे हैं कि एक केंद्रीय हिंदी समिति का गठन किया गया था और जिसके 1967 में जिसके चेयरमैन कौन थे, PM, और ये एपेक्स बॉडी है जिससे क्या होगा, प्रमोशन और प्रोपगेशन होगा हिंदी का, जिससे कि इसे ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर प्रमोट किया जा सके। इसके अलावा एक पार्लियामेंट्री कमेटी भी बनाई गई है on official language, was constituted in 1976, ये 67 में, 76 में, to periodically review the progress in the use of Hindi as the official language। तो हिंदी का ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर प्रयोग होता रहे of the union and submit a report to president। ठीक, तो जो पार्लियामेंट्री कमेटी है ये एक तो रिव्यू करते रहेगी कि हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर कैसे इस्तेमाल होते रहे और साथ में अपनी रिपोर्ट जो है प्रेसिडेंट को भी देंगे। यही चीज़ मेंशन मिलती है हमको इंडिया ईयर बुक में। इसके बाद इसमें कुछ हिंदी के लिए जो पुरस्कार दिए गए हैं उसके बारे में भी बात की गई है। क्या पुरस्कार मिलता है, राजभाषा कीर्ति पुरस्कार योजना। ठीक, तो ये जो है outstanding achievement in the implementation of official language policy of the union। तो हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर इम्प्लीमेंट कराने के लिए जो आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट अगर किसी ने कुछ चीज़ की है तो उसके लिए दिया जाता है कौन सा, राजभाषा कीर्ति पुरस्कार। इसके अलावा एक स्कीम है Rajbhasha Gaurav Hindi book writing scheme, ठीक है। इसमें क्या दिया जाता है, कैश दिया जाता है, अवार्ड, शील्ड दिया जाता है और सर्टिफिकेट टू the working और रिटायर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय। ध्यान रखेंगे जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनको जो है सम्मानित किया जाता है अगर वो बुक राइटिंग या फिर कुछ हिंदी भाषा से संबंधित करते हैं तो कैश, अवार्ड, शील्ड और सर्टिफिकेट दिए जाते हैं इसमें, ठीक है। फिर आ जाते हैं इसमें जो इंडिया ईयर बुक में मेंशन मिल रहा है इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में, तो ये सब पढ़ चुके हैं आप, है ना। लक्ष्मीकांत में इंटर स्टेट काउंसिल आर्टिकल 263 के तहत जो है इसका गठन होगा, है ना। और ये किसके रिकमेंडेशन पर, तो ध्यान रखेंगे सरकारिया कमीशन के रिकमेंडेशन पर जो है सेंटर स्टेट रिलेशन के नाम से 1990 में सेटअप किया गया किसे, इंटर स्टेट काउंसिल को। जिसके चेयरमैन कौन होते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर, मेंबर्स कौन होते हैं, तो सीएम ऑफ स्टेट्स, और जो भी यूनियन टेरिटरी जहाँ पर लेजिस्लेचर है, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ यूनियन टेरिटरीज और गवर्नर्स जहाँ पर ऐसे स्टेट जहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगा हो, ठीक, हैज़ बीन इम्प्लीमेंटेड। इसके अलावा 6 मिनिस्टर किसके, सेंट्रल कैबिनेट के, ये सारे जो हैं किसके सदस्य होते हैं, इंटर स्टेट काउंसिल के। तो ये जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में पहले कई बार पूछा गया ऐसा, तो ध्यान रखेंगे इसको, ठीक। आगे आते हैं, फिर जोनल काउंसिल के बारे में बात हो रही है, है ना। इंटर स्टेट काउंसिल के बाद जोनल काउंसिल, तो इंडिया को जो है पूरा 6, यही है क्या जोनल का पॉइंट मिट गया शायद, तो इंडिया को लगभग जो है 5 जोनल जोन्स में बांटा गया है और वो जोन्स के हिसाब से जो है अलग अलग स्टेट आते हैं उसमें, और इसी के हिसाब से काउंसिल्स बनती हैं और वो उसका स्ट्रक्चर नीचे आएगा, जोनल काउंसिल का कैसे रहता है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो 5 जोन कौन सी कौन सी बताई गई हैं, तो एक है नॉर्दर्न जोन, ध्यान रखेंगे इसमें कौन से कौन से स्टेट्स और यूटीज़ आ रहे हैं। सेंट्रल जोन, ठीक है, कौन से कौन से स्टेट्स और यूटीज़ आ रहे हैं ये भी ध्यान रखेंगे। फिर ईस्टर्न जोन, वेस्टर्न जोन और सदर्न जोन, कोशिश करेंगे कि स्टेट्स कौन से कौन से हैं इसमें, यूटीज़ कौन सी कौन सी है, ध्यान रखेंगे। तो ये जोन में बांट दिया गया है, ठीक, जिससे और ज़्यादा सामंजस्य हो। और एक अलग से नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लिए भी एक काउंसिल बनाई गई है, ठीक है। नॉर्थ स्टेट काउंसिल में कौन कौन है, तो असम है, अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, ठीक, ये सारे हैं। इनको अलग से जो है जोनल काउंसिल में नहीं रखा गया, इनको इनके लिए अलग से क्या बना दिया गया, एक North Eastern Council setup under the North Eastern Council Act of 1972। ध्यान रखेंगे, इनको उनमें शामिल नहीं किया गया है। जो जोन्स है हमारे देश की, नॉर्थ के लिए, साउथ के लिए, सेंट्रल, वेस्ट और ईस्ट, और नॉर्थ ईस्ट के लिए जो है अलग से एक काउंसिल का गठन किया गया है, ध्यान रखेंगे इसे। फिर इसी में देखेंगे जो सिक्किम है, आप अभी देखेंगे तो सिक्किम को शामिल कर दिखेगा आपको कहाँ, ईस्टर्न जोन में, लेकिन सिक्किम के लिए क्या किया गया है, has been included in the North Eastern Council with North Eastern Council Amendment Act 2002 notified on 23 December 2002। तो कॉन्सिक्वेंटली जो है सिक्किम को जो ईस्टर्न काउंसिल जोनल काउंसिल है उससे एक्सक्लूड करके शामिल करना है कहाँ, नॉर्थ ईस्ट काउंसिल में, और इसके लिए जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है कार्यरत है, ये चीज़ बताई गई है इंडिया ईयर बुक में। आगे आते हैं जोनल काउंसिल के बारे में क्या है स्ट्रक्चर, अभी जो मैं पीछे बोल रहा था तो ध्यान रखेंगे, पेपर में पूछ सकता है। जोनल काउंसिल का चेयरमैन कौन होगा, तो यूनियन होम मिनिस्टर होंगे इसके चेयरमैन, और साथ में is the chairman of each of these council, जितनी भी मैंने 5-6 काउंसिल बोला इनका चेयरमैन होगा। वाइस चेयरमैन कौन होगा, तो CM of states included in each zone act as the vice chairman of the zonal council for that zone by rotation, each holding office for a period of 1 year। तो रोटेशन में जो है अलग अलग स्टेट के उस पर्टिकुलर जोन के जो सीएम होंगे वो क्या बनते हैं, हेड बनते हैं, ये सब भी आप पढ़ चुके हैं लक्ष्मीकांत में। इसके अलावा मेंबर्स कौन है, तो chief minister and 2 other ministers as nominated by the governor from each states and 2 members from union territory included in that zone. ठीक है, आगे देखते हैं इसमें एडवाइजर्स कौन होंगे, वो चीज़ लिखी हुई है। तो nominated by planning commission for each zonal council, chief secretaries और अनदर ऑफिसर्स। ठीक, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे आपका जोनल काउंसिल के बारे में कुछ कुछ चीज़ें हैं, उसको आप पढ़ लेंगे, क्या क्या मेंबर जो है इसके एडवाइजर्स हो सकते हैं। ठीक, इसके बाद जो इसमें पोर्शन दिख रहा है वो क्या है, इंडिया ईयर बुक में हमने फर्स्ट लेक्चर में जो है इंडिया के अलग अलग ऑर्गन्स के बारे में पढ़ा था, पॉलिटिकल ऑर्गन्स, तो वैसे ही इसमें भी दिया है क्या क्या। तो स्टेट्स के में अलग से दिया है, एग्जीक्यूटिव में कौन कौन आएंगे, तो गवर्नर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, और इनका हेड कौन होगा, CM to aid and advise the governor. Legislature में तो असेंबली और council, legislative assembly, legislative council. 6 states में जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल है। आज की डेट में जम्मू कश्मीर के यूटी में बनने के कारण 6 हो गए हैं, तो कौन से कौन से हो गए, ऊपर से देखते आते हैं, यूपी, बिहार, नीचे आएंगे तो महाराष्ट्र और उसके बगल में तेलंगाना, पांचवा आंध्र प्रदेश और नीचे में छठा कर्नाटक। तो ध्यान रखेंगे ये छः जो हैं काउंसिल्स हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल हैं, ये सब आप लक्ष्मीकांत में पढ़ लिए होंगे। यूटीज़ के बारे में भी दिया हुआ है, तो यूटीज़ के बारे में भी क्या क्या चीज़ें हैं आप आर्टिकल्स देख लेंगे उसके क्या क्या हैं। कुछ चीज़ जो और जो है जैसे जो भी प्रमुख रहता है, हेड रहता है, वो या तो एडमिनिस्ट्रेटर के नाम से जाना जाता है या लेफ्टिनेंट गवर्नर के नाम से जाना जाता है। तो यूटीज़ में लेफ्टिनेंट गवर्नर कहाँ कहाँ कहा जाता है तो ध्यान रखेंगे। अंडमान निकोबार आइलैंड्स में, दिल्ली में, पुदुचेरी में, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में जो भी हेड होगा उसको क्या कहा जाता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कहा जाता है। और इसके अलावा अन्य जगहों में एडमिनिस्ट्रेटर कहा जाता है। ठीक, इसके साथ एंड में क्या दिया है, लोकल बॉडीज़ के बारे में दिया है, म्युनिसिपैलिटीज़ और पंचायत के बारे में, और आखिरी जो है इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो ये सारी चीज़ें आप लक्ष्मीकांत में पढ़े हैं, इसके साथ और रिवाइज अगर कर सकते हैं तो करिए। तो उम्मीद है कि आपकी सबकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी, समय ज़्यादा नहीं है, Revision पर ज़्यादा ध्यान रखिए और इससे जो कंसाइज वे में जो जो मटेरियल निकल सकता है वो मैं पोस्ट करते रहूँगा रेगुलर में। ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक के वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करिए। उम्मीद है कि आपको इससे कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर होगी लेक्चर्स के द्वारा आपके पेपर में। तो तैयारी करते रहिए और all the very best. Thank you, thank you very much.